सिर्जन घोटाले का दन्स जहल रहे भागलपूर में एक और नया घोटाला सामने आया है भागलपूर नगर निगम के भष्टाचार ने जिलेवासियों को अंदर से जगजोर दिया है नगर निगम प्रसासन ने बड़े ही चतुराई से मेयर सीमा साह और उसके पती जिलापरी सदध्यच अनन्द कुमार उर्टुन्टुन साह के साथ मिलकर नगर निगम को जम कर चूना लगाया है पूरे हेरा फेरी का भंडा फोर खुद जिप अध्यच के पेट्रोल पंप पर काम कर रहे पुर्व करमचारी अनिल कुमार ने किया है तो पर कारण मैं जो भीमार रहा तो औ्टोमेटिक एक है काम पर ने जाने को इस पीछ में रखिए फिर भी जो मैं स्वस्थ हुआ उन्हेकि वहां घरकी आप मैंने आदमी रख लिए तो ज्यो सब्सक्ताब होती है कि भी आपक्राइक या नहीं है। इसका कुछ एक लेखा-जिखा ओजाना चाहिए है निसके द्वारा जब वह जो भला कि ठीक है तो मैं ने सरहा चीज बना के दिया उनका यह आपका बांकर है बताया है उसके मैंने सिरी एक चीज है उनसे कहा है कि भाईा जो नगर निरम के द्वारा जो पैसा आता था जो मैं सब्सक्राइब करदे निकाल कर देता हुआ एक साथ हमको पुदने जाए ताकि कि गोजिश मकत के आए किसी भी सरकार के तरफ से कर्याम नहीं आए कि आप में पैसा लिया है इसी बात को लेकर वहां सार्व मार्फित दो दिन बुला कर इसी बात पर मार्फित करने लगें कि ठीच करिए तो मैं जब दोड़ा गया तो फिर वह सोचा कि कर दियाना बात बोल दे अनकर निगंबरा फिर दो बूलने से मोका ही ने दिया फिर भालत च्छा तरह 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 पहले तुम्हार के मौह में मारके सब इस संबंद में साहकुंड थाना चेत्र के सुक सरोबर निवासी अधिकलाल ताती के पुत्र अनील कुमार ने बताया कि वह जिप अध्यच के पेट्रोल पंप पर बर्स 2013 से ही लेखा जोखा मेनेजर के पद पर काम कर रहा था लेकिन उनकी मजदूरी का भुगतान नगर निगम से किया जा रहा था अनील कुमार की माने तो उन्हें पहले मजदूरी पेट्रोल पंप दौरा नगद रूप में दी जाती थी लेकिन 10 दिसंबर 2019 से उन्हें निरंतर नगर निगम दौरा बैंक के खाते पर भुगतान किया जाने लगा यही नई हर महिने नगर निगम दौरा मजदूरी की रासी से कहीं ज़दा की रासी उसके बैंक के खाता 118-295-24444 पर ट्रांसफर की जा रही थी और मजदूरी से जदा की रासी उन्हें बैंक खाते से निकाल कर नगद जिला परिसद अध्यश टुंटुंसा को देना होता था इन सब के बीच हद तो तब हो गई जब अनील कुमार के काम छोड़ने के बाद भी उनके खाते में नगर निगम से लगाताल भुगतान होता रहा अनील कुमार ने बताया कि कोरोना की दूसरी लहर में यानि की अप्रेल 2020 में वो संक्रमन की चपेट में आ गया था जिसके बाद वो कुछ महिने घर में ही रहा लेकिन जब वो स्वस्थ होने के बाद वापस पेट्रोल पंप पर नौकरी करने पहुँचा तो उन्हें टुन्टुन साके किसी अन्ने करमचारी को उसके अस्थान पर रखने की बात कहकर उसे हटा दिया बाब जुद इसके ताजुब बाली बात ये है कि नगर निगम दोरा उनके खाते पर फुर्व की भाती यानि 10 दिसंबर 2019 से नी सगस्थ 2020 तक नियमित रूप से रासी का ट्रांसफर धरलने से होता रहा इसी वर्ष पिछले 19 अगस्थ को उनके खाते पर एक बार फिर नगर निगम से 18603 रुपिय की रासी को ट्रांसफर कर दिया गया इसी दर्म्यान सरकारी रासी फिर से उसके बैंक खाते पर आने से अनिल कुमार अचमभीत हो गए और नोंने नगर निगम के इस भ्रष्टा चार की जानकारी सूबे के मुखिया नितीस कुमार प्रधान सची भागलपूर के प्रमंदलिया आयुक्ति जिला धिकारी और अधिकारियों को भेजा है अनिल कुमार ने बताया जब पूरे मामले का उन्होंने भंडा फोल कर दिया तो इस पूरे खेल पर परदा डालने के लिए बी सगस्तो नगर निगम के कथित कर्मी साजादा ने उसे मुबाइल संख्या 9709737538 से फोन कॉल कर उन्हें कहा कि भू ने उसे कोई परिशानिन नहीं हो लेकिन उन्होंने ऐसा करनी से मना कर दिया इसके पस्चात अनिल ने भी यह रासी किसी को वापस नहीं की इसके उपरांत कुछ प्र कथित निगम कर्मी ने मेर के पती अनंद कुमार उन्टुन्टुन्सा से भी फोन पर बात कर वाया इस अनील काफी भैभीत हो गया क्योंकि यह मामला प्रावमधिक तोर पर सरकारी रासी के एक गबन से जुड़ा हुआ परतीत हो रहा था अनील कुमार की मा ने तो इससे पहले भी तुल्टुल सा ने पैसे की मांग को लेकर उसे रूम में बंद कर उसके साथ मार पीट और काली का लोज किया था है हम पुछ ने कर सकते हैं फिर मैने एस्पी आपके पास गया संजोग से एस्पी साहब फी लिमेट लेकिन उनके कथना उसाथ द्याश्पी साहब को कॉल करके बला गया कि जितने भी फर्यादी है उनका फर्यादी आप सुन लें तो उनके द्वारा कॉल हुई डियस्पी साथ के द्वारा साकुन के थाना प्रवारी को कॉल हुआ कि यह क्या मामला है फर्स्ट पूटिसन पर आप में कोई तरह का एक्षन नहीं लिया तब तो मेरे पास हैं उनके द्वारा भी कहा गया कि इस पर कारवाई कीजिए लेकिन अ क्या बोला जा रहा है क्या क्या केस होगा या नहीं होगा आगी तक कोई क्या रिपोर्ट है अभी तब ज्यान में इसकी संगा पर 1100 को नगर्नीम पे द्वारा फिर हमारे खाते में पैसा आया मैं सहाम गया सर कि यह क्या मामला है जब उनसे मेरा संबंद खतम हो गया है फिर यह किस तरह का पैसा है तब इसके लिए मैंने सोचा कि मैं आवेदन मुख मुद्री में ताकि यह सरकारी पैसा है कोई तरह का अगरबात हो जाती है तो मैं इसका कुछ जान भी नहीं रहा हूं तो यह पैसा मेरे खाते पर क्यों बार-बार आ रहा है इसके लिए मैंने सोचा ही था कि 20 तारीक को कुणिगर निगम से जिसका मुवाइल नंबर मैंने नोट करके और सेव करके रखा है उसके द्वारा फाउन आया जो कि उनसे पुछ है हम कि आपका नाम क्या है तो बोले साहजार करके नाम बताए तो उनसे बोली कि आप क्या बात है तो अग्मिस यह बुला इसा नहीं हो सकता है तब मैंने इस जानकाई के लिए मिडिया साहफ का सयोग लिया कि मुझे बखसा जाए क्योंकि बढ़ा बड़ी-बड़ी धंकी आती है कि इस तरह अगर तुम कर दो बढ़वात कर देंगा मैं सहमा हुआ हूं मेरा साथ परिवार एदम डर से सामा हुआ है अब इसके लिए जो आप लोग करती हो मैं सरकार से चाहता हूं कि मुझे जैसे गड़ीव आदमी कुन्याय मिले और यह सरकारी परिशा का जो भी जांच हो करके मुझे इससे चुट करा दिया प्रारंबिक जांच में अनील कुमार के साथ साथ अब तक मेयर और मेयर पती के कई नीजी सहायकों के खाते में नगर निगम प्रसासन की मिली भगत से लाखों रुपिया अवे दुरुप से भुकतान के जाने का मामला सामने आच चुका है लेकिन कोई भी अधिकारी मामला हाई प्रोफाइल होने कारण कुछ भी कहने से बचते दिख रहे हैं मामला जो भी हो लेकिन जिस तरह से जन प्रतनीधियों और अस्थानिय नगर निगम प्रसासन की मिली भगत से सरकारी पैसे का दुरुपियों किया गया है वह एक बड़े घोटा लेकिया और इसारा करता दिख रहा है